हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को एक कैरेक्टर का लोगो कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। सो 3D कैरेक्टर कैसे क्रिएट करना है वो बता रहा हूँ। सो अभी ये क्या है, ऐसे कर्सर टेक्स्ट टूल लेके ऐसे कर्सर लेता हूँ। सो अभी एक अल्फ़ाबेट ई ऐसे बता रहा हूँ। सो इसको क्या है, अभी थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। अभी इसको क्या है, थोड़ा बोल्ड फॉन्ट ले लेना है। सो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एरियल ब्लैक ले लेता हूँ। सो इसको थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। बड़ा करने के बाद अभी इसको थोड़ा पर्सपेक्टिव बनाना है। पर्सपेक्टिव करने के लिए अभी क्या है, इफेक्ट में आके ऐड पर्सपेक्टिव में आता हूँ। अभी क्या है, कंट्रोल के साथ इसको क्या है, ऐसे थोड़ा नीचे मूवमेंट कर लेता हूँ, थोड़ा लेता हूँ, थोड़ा एंगल बनाना है इतना लेके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ऐसे थोड़ा ऐसे प्रेस, प्रेस कर दो थोड़ा। सो ये क्या हो गया, थोड़ा पर्सपेक्टिव लग रहा है अभी। सो इसको क्या है, एक लाइन लेता हूँ, फ्री हैंड टूल लेता हूँ। इधर आप क्लिक करके इधर एक लाइन ले लो ऐसे। सो इस लाइन को क्या है, थोड़ा एंगल थोड़ा ऐसे ले लेता हूँ, ऊपर से लेता हूँ थोड़ा। सो इसको ऐसे लेके अभी क्या है, इसको राइट क्लिक करके टू कर्व बोल दो, ऐसे बीच में लेके ऐसे कर्व कर देता हूँ। सो ऐसे कर्व हो गया। आपको जितना जैसा कर्व करना है उतना कर्व आप कर सकते हैं। सो अभी इसको क्या है, ऊपर से ऐसे कंट्रोल के साथ ऐसे लेके राइट क्लिक करो, राइट क्लिक करके थोड़ा नीचे ले लेता हूँ। अभी इतना होने के बाद अभी जो दोनों लाइन का थिकनेस क्या है, अभी क्या है, दोनों लाइन को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, लाइन थिकनेस थोड़ा क्या है बड़ा करना है। अभी एक टेन देता हूँ मैं, अगर इससे ज़्यादा चाहिए तो आप इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। सो अभी इसमें क्या है, ऐसे थोड़ा ऊपर लेता हूँ। ओके, इसका दोनों का लाइन का थिकनेस क्या है, अभी ये टेन दिया हुआ है। मैं अभी थोड़ा और थोड़ा ज़्यादा करता हूँ। इधर पेन में आ जाओ, आउटलाइन पेन में आता हूँ, इधर आके आप इधर ज़्यादा कम कर सकते हैं आपका। सो अभी क्या है, एक सिक्सटीन बोल देता हूँ, ओके बोलता हूँ। इन दोनों लाइन को क्या है, कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट करना है। सो अरेंज में आके आप क्या करो, कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलो तो ऑब्जेक्ट हो गया। ऑब्जेक्ट होने के बाद इन दोनों को ऐसे सेलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करो तो अभी ये क्या हो गया, ऐसे कट हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, Extrude tool लेता हूँ। अभी क्या है, Extrude tool लेना है। Extrude tool लेके ऐसे मैं क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ। ओके, ड्रैग करने के बाद अभी क्या है, फिल भी ब्लैक है, आउटलाइन भी ब्लैक है। अभी के लिए क्या है, ऐसे एक वाइट कलर रखता हूँ तो आपको समझ में आता है। ओके, कितना Extrude करना है, क्या करना है, वो समझ में आता है। अभी इसको क्या है, थोड़ा ऐसे और थोड़ा ऐसे ज़्यादा कर लेता हूँ, थोड़ा एंगल और थोड़ा देना है तो आप दे सकते हैं ऐसे। ओके, आपको जितना चाहिए उतना आप ऐसे रख सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया।
अभी इसको क्या है, ऐसे राइट क्लिक करके ब्रेक करता हूँ। और थोड़ा डिस्टेंस चाहिए तो ऐसे डिस्टेंस आप ले सकते हैं। ओके, थोड़ा ऐसे थोड़ा मीडियम रखता हूँ। तो इतना डिस्टेंस रख के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको इधर राइट क्लिक करके ब्रेक कर दो आप। ब्रेक करने से जो पीछे का जो Extrude हुआ है वो सेपरेट हो गया। इसको आप अनग्रुप करो। अभी अभी जो सामने का पोर्शन है इसको राइट क्लिक करके आपको क्या करना है, ब्रेक करना है। ब्रेक करने से क्या है, तीनों अलग अलग हो जाएंगे। ओके, अभी इन तीनों को अलग अलग शेड देना है तो अलग अलग शेड्स आप दे सकते हैं। अभी मैं इसको क्या है, इसे एक रेड कलर दे देता हूँ। अभी थोड़ा इसको जूम करके आप क्या करो, इन सबको क्या है, इसे एक रेड कलर दे देता हूँ। जो ऊपर का ऑब्जेक्ट है वो कंप्लीट क्या है, रेड हो गया। ओके, अभी जो ये पोर्शन है इसको भी क्या है, ऐसे सब सिलेक्ट करके, हाँ, अभी क्या है, इसको एक ब्लू बोल देता हूँ। सो ऐसा हुआ। अभी जो नीचे पोर्शन है इन सबको, अभी देखो इधर दो पार्ट हुआ है। ओके, इसको और इसको सिलेक्ट करके आप क्या करो, पहले वेल्ड कर लो। वेल्ड करने के बाद इसको और इसको सिलेक्ट करके इन सबको ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके आप क्या करो, अभी ग्रीन देता हूँ, थोड़ा ऐसे एक डार्क ग्रीन दे देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, इधर भी थोड़ा पोर्शन इधर है, सो इसको भी आप क्या करो, ऐसे जूम करके थोड़ा देख के आप वर्क करना। अभी इतना कलर देने के बाद अभी क्या है, ये जो ऊपर का पोर्शन है इसको थोड़ा ऐसे जूम कर लेता हूँ। अभी क्या है, इसको interactive fill tool लेता हूँ। अभी ये क्या है, ऐसे interactive fill tool है, इसको लेके ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके इसको थोड़ा ब्लैक देता हूँ तो और थोड़ा आपको एम्बोस जैसा इफेक्ट दिखता है। ओके, अभी इसको भी ऐसे ऐसे ले लो अंदर की तरफ से। सो इसको भी एक ब्लैक देता हूँ। सो इसका एंगल आप चाहिए तो आप चेंज कर सकते हैं इसे, आपको जैसा एंगल चाहिए वैसे आप दे दो। अभी ये अंदर की तरफ है बोले तो इधर मैं ब्लैक देता हूँ ऐसे नीचे। ओके, सो अभी इधर क्या है, ऐसे पीछे ऐसे लेता हूँ। सो इसको क्या है, ऐसे ब्लैक दे दो। सो आपको जैसा चाहिए वैसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। सो इतना अभी इतना देने के बाद अभी इधर भी थोड़ा पोर्शन है, इसको भी ऐसे ब्लैक दे देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। और जो ऊपर का पोर्शन है इसको क्या है, ऐसे ऐसे ड्रैग करता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी ये ऊपर का हो गया। अभी इसी तरह क्या है, इसमें और थोड़ा लाइट करता हूँ, ज़्यादा डार्क लग रहा है, इसे आप सेट कर लो। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर आता हूँ, इस इस पोर्शन को आता हूँ। इसमें भी क्या है, ऐसे interactive fill tool लेके ऐसे ड्रैग कर लो।
ओके, इसको भी क्या ऐसे ब्लैक देता हूँ। थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा रख सकते हैं आप। इधर भी थोड़ा ऐसे लेता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। सो इसको थोड़ा ऐसे ब्लैक ज़्यादा कर लेता हूँ, नीचे का पोर्शन है तो इसको थोड़ा ज़्यादा कर लेता हूँ ऐसे। इसको क्या है थोड़ा कम कर लेता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी इसको क्या है फिर से ऊपर का जो है इसको ड्रैग करके इसको ऐसे ब्लैक देता हूँ। ओके, बिल्कुल वो 3D लगना चाहिए। ओके, सो अभी इसको ये जो बैक का पोर्शन है इस पोर्शन को सिलेक्ट करो। इसको क्या है फिर से interactive fill tool से ऐसे ऊपर लेता हूँ। सो इसको ब्लैक देता हूँ। इसका जो एंगल है इस तरफ बना लेता हूँ। ये इतना होने के बाद अभी ये जो ऊपर का पोर्शन है इसको लेता हूँ, इसको ऐसे ड्रैग कर लो। ड्रैग करके इसको क्या है ऐसे ब्लैक देता हूँ। जितना पोर्शन आपको चाहिए, जिस तरह आपको चाहिए उतना आप डार्क और लाइट कॉम्बिनेशन आप कर सकते हैं। सो इसी तरह इधर भी लेता हूँ। ओके, ये देखो अभी इधर आता हूँ, इधर थोड़ा डार्क ज़्यादा कर लेता हूँ ऐसे। बोले तो अभी क्या है इसके नीचे है वो, सो इसलिए इसको थोड़ा डार्क ज़्यादा किया मैंने। सो इसको भी थोड़ा एंगल दे नज़दीक देना है तो ऐसे दे सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इतना करने के बाद अभी इन सबको सिलेक्ट करो। सबको सिलेक्ट करके जो आउटलाइन है आउटलाइन को निकाल देता हूँ। क्रॉस मार्क पे राइट क्लिक करो तो आउटलाइन निकल गया। ओके, अभी इस पोर्शन को क्या है, इन तीनों को क्या करो आप ग्रुप कर लो, ग्रुप कर लो। ग्रुप करने के बाद अभी इसको क्या है इधर एक साइड में लेके राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करके आप क्या करो इसको वेल्ड कर लेता हूँ। इसको क्या करो आप अनग्रुप करके इसको क्या है वेल्ड कर लो, यानी सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया। सो इसका फिल क्या है अभी नॉर्मल रखता हूँ। सो अभी इसको और एक एक ऐसे क्या है एक कॉपी कर लो आप, ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके क्या करो आप कंबाइन करो। कंबाइन बोलने से ऐसा हो गया। सो इसको क्या है ब्लैक कलर देता हूँ। देखिए आप क्या करो, अभी क्या है इसको और इसको सिलेक्ट करके ई एंड सी बोल देना, तो इधर सेंटर आ गया। सो सेंटर आने के बाद इसको क्या है ऐसे interactive fill tool से ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके ऐसा ये होता है। सो इसको क्या करना है आपको, अ, अगर आपको थोड़ा वाइट और ये कॉम्बिनेशन चाहिए तो ऐसा भी रख सकते हैं। अभी मैं इसको स्ट्रेट ले लेता हूँ, ऐसे ऐसे इधर स्ट्रेट लेता हूँ। स्ट्रेट लेके आप क्या करो, इधर जो ऊपर का पॉइंट है इसको मैं अभी इधर रेड पॉइंट देता हूँ, फिर से क्या है इधर एक ब्लैक पॉइंट देता हूँ।
ओके, इधर क्या है बीच में ऐसे इधर ब्लू पॉइंट देता हूँ, जो कलर है वही कलर का एक पॉइंट दे देंगे। ओके, सो अभी इसको क्या है ऐसे एक ब्लैक देता हूँ फिर से। इधर आप क्या करो फिर से एक ग्रीन कलर दे दो। ग्रीन देने के बाद अभी इसको क्या है ऐसे फिर से एक ब्लैक देता हूँ। सो इसको आप इधर एडजस्ट करके आप उसको सेटिंग कर सकते हैं। सो ऐसे सेट कर सकते हैं आप। ओके, सो इसको और थोड़ा ऐसे नीचे लेता हूँ, इसको ऐसे नीचे ले लो। सो ये जो पोर्शन है इसको भी थोड़ा नीचे लेता हूँ, इसको नीचे ले लो तो ब्लैक आता है थोड़ा। सो इस तरह क्या है आप एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, इन सबको सेलेक्ट करो, सेलेक्ट कर अगर आउटलाइन है तो आउटलाइन निकल जाता है, आउटलाइन राइट क्लिक करता हूँ तो आउटलाइन निकल जाता है। सो अभी देखो आप इस तरह क्या है आप पूरा पर्सपेक्टिव डिज़ाइन आप कर सकते हैं। अभी क्या हुआ है, पर्सपेक्टिव लग रहा है लोगो ये। ओके, इसमें आप कॉम्बिनेशन आप कैसे करते हो, कलर कॉम्बिनेशन आप कैसे रखते हो, उस तरह क्या है उसका रिजल्ट आता है। इस तरह क्या है नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट्स के लोगोस आप कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।